दोस्तों, अगर आपका 10th and 12th percentage more than 80, 85%, 90% है और नीट का स्कोर भी अच्छा खासा है, क्या आपको पता है 3 लाख से 5 लाख तक का स्कॉलरशिप मिल सकता है आपको? क्या आपको पता है चाइनीज गवर्नमेंट का जो स्कॉलरशिप प्रोग्राम है उसका लास्ट डेट 30 अप्रैल है? क्या आपको पता है कौन कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए? क्या आपको पता है कैसे उस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना है और कौन कौन सा यूनिवर्सिटी में वो स्कॉलरशिप देते हैं? आपको अगर इस सारे इंफॉर्मेशन चाहिए तो ये वीडियो को देखिए, because I have tried to cover each and every small points of yours, ताकि आपको कोई डाउट ना रहे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको हर एक चीज़ के बारे में मैं इंफॉर्मेशन जो इकट्ठा किया मैं दे सकूं। नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं Atul Sheikh from EDURIZON Private Limited. तो देखिए, जैसे ही आपने वीडियो का थंबनेल देखा होगा, study MBBS abroad for free. Yes दोस्तों, ये सच है कि आप अपना MBBS की पढ़ाई पूरा फ्री में भी कर सकते हो। हो सकता है आपका जो पर्सनल एक्सपेंसेस है, हॉस्टल का, खाने का, या जो पॉकेट मनी है, वो भी आपको अपने पेरेंट्स से मांगना ना पड़े। तो वीडियो शुरू करने से पहले पेरेंट्स और स्टूडेंट्स, आपसे मैं पूछना चाहूँगा, मान लीजिए आप या आपका बच्चे 90%, 95%, 98% लाया, इतना मेहनत किया, क्या उसको उसका रिवॉर्ड नहीं मिलना चाहिए? ऐसा कोई यूनिवर्सिटी बताइए, ऐसा कोई कंट्री बताइए अब्रॉड में जो गारंटीड स्कॉलरशिप देता है। ऐसा नहीं है कि कोई एग्जाम के थ्रू रैंक आएगा, मेरिट पे आएगा तब जाके स्कॉलरशिप होगा, नहीं। अगर आपका 90%, 80% से ऊपर है, अगर आपका नीट में स्कोर अच्छा है फर्स्ट ईयर, उसके बेसिस पे आपको ऐसा कौन सा यूनिवर्सिटी जो स्कॉलरशिप देगा? देगा नहीं देगा। तो जो नॉर्मल बच्चों से हमारे बच्चों ने जो मेहनत किया उसका क्या उसको रिवॉर्ड मिलेगा? अच्छा, अगर सेकेंड ईयर से भी अच्छे से उसने मेहनत किया और टॉप रहा, उसका क्या मोटिवेशन बना रहेगा कि नहीं चलो मैंने इतना मेहनत किया, रात जगह अपना सारा जो सोशल सर्कल है उसको मैंने छोड़ा, उसके लिए मैंने टॉप आया, what is my motivation ताकि मैं थर्ड ईयर में भी टॉप आऊँ? ऐसा कोई है यूनिवर्सिटी या कंट्री आपके माइंड में? हाँ दोस्तों, आपने सही सोचा, मैं चाइना की बात कर रहा हूँ। China is the only country in the whole world जो गारंटीड स्कॉलरशिप देता है। हो सकता है 500 बच्चा अप्लाई करे और उसमें 20 बच्चे को मिलेगा। दोस्तों, अगर आपका परसेंटेज फिट आता है यूनिवर्सिटी का रिक्वायरमेंट पे, तो हर एक बच्चा उस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल है जो कि ना वो परसेंटेज पे क्वालिफाई करता है। I have sent students to many universities in China like Shandong University, Suzhou University, Southeast University, Nanjing, Jiangsu, Yangzhou University, जहाँ पे स्कॉलरशिप मिला है दोस्तों, और हर साल आज भी मिल रहा है।
बट ये वीडियो शुरू करने से पहले आपके माइंड में दो क्वेश्चन जरूर आ रहा होगा। एक कि चाइना कब बुलाएगा सर? तो देखिए, जो इंडियन एम्बेसी बीजिंग में है, जो इंडियन एम्बेसी, उन्होंने अपने फेसबुक के जो हैंडल है उसमें उन्होंने क्लियरली बता दिया after posting a message from Chinese government के चाइना ने चार कंट्री के बच्चे को बुलाने के लिए इनविटेशन शुरू कर रहे हैं। वो चार कंट्री कौन कौन सा था? रशिया के स्टूडेंट्स को, पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को, सिंगापुर और साउथ कोरिया के स्टूडेंट्स को। तुरंत इसके बाद रिएक्शन आया हमारे इंडियन स्टूडेंट्स का और इंडियन एम्बेसी भी तुरंत जो है हमारे बच्चों को बुलाने के लिए नोटिस या एडवाइजरी आप जो भी कहिए उसको जारी किया है। ये रहा उसके कॉपी, इसके कॉपी मेरे EDURIZON के जो वेबसाइट है उसका न्यूज़ एंड अपडेट में दिया हुआ है, आप आराम से देख सकते हो, या इंडियन एम्बेसी जो बीजिंग में है उसका फेसबुक हैंडल पे जाइए, रेड कलर का नोटिस होगा, उस पर आप खुद देख सकते हो। उनमें खुद बोल रहा है इंडियन एम्बेसी के जो सिचुएशन इंडिया के साथ चाइना का पॉलिटिकल सिचुएशन है उससे हमारा कोई लेना देना है नहीं, इंडियन स्टूडेंट को जल्दी बुलाया जाएगा। और हाँ, एक और बात यह भी है कि सिर्फ चाइना तो ऑनलाइन नहीं पढ़ा रहे हैं, बहुत सारे कंट्री अभी भी ऑनलाइन पढ़ा रहा है दोस्तों, जिसमें फिलीपींस भी है, जिसमें किर्गिस्तान भी था, जिसमें जॉर्जिया भी था। तो ऐसा नहीं है सिर्फ चाइना ही ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं, जो लोग चाइना नहीं करते वो नेगेटिव करेंगे, that's a separate chapter all together. अब बात आती है दूसरी कि क्या एनएमसी का जो लेटेस्ट गैजेट या नोटिफिकेशन आया था उसके हिसाब से ऑनलाइन क्लासेस वैलिड होगी, तो उसके बारे में भी मैंने वीडियो बनाया दोस्तों, आप आई बटन पे यहाँ पे चेक कर सकते हो, उसमें मैंने क्लियरली वीडियो डाला है कि अकॉर्डिंग टू एनएमसी गैजेट क्या ऑनलाइन क्लास वैलिड होगी। और अगर आप चाहते हो मैं थोड़ा सा आइडिया इस वीडियो में दूं तो उस गैजेट में या उस नोटिफिकेशन में क्लियरली मेंशन है कि अगर आपका क्लासेस सिर्फ ऑनलाइन है तब वो वैलिड नहीं होगा। सिर्फ ऑनलाइन मतलब अगर आपका कोर्स ड्यूरेशन 5 साल है और आप पूरे 5 साल ऑनलाइन पढ़ रहे हो, या अगर आपका कोर्स ड्यूरेशन 6 साल है उसको आप पूरा ऑनलाइन पढ़ रहे हो तो वो डिग्री वैलिड नहीं होगी। देखिए दोस्तों, 2019 में जो बच्चे गए थे एडमिशन के लिए वो भी कुछ समय के लिए ऑफलाइन पढ़े थे, उससे पहले वाले बच्चे तो ऑफलाइन पढ़ भी रहे थे, तो कुछ ऑफलाइन एंड ऑनलाइन का मिक्स है। और 110% we are expecting that China government is opening a border. India भी कमर्शियल फ्लाइट ओपन कर दिया, कोरोना केसेस भी इतना भी ज़्यादा नहीं आ रहा है, तो we are very much optimistic about the opening the border of China for Indian students. तो आइए मूव करते हैं हम बेसिक टॉपिक पे जिसके लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं, MBBS scholarship in China. तो चाइना में अगर बात करूं, इसमें दो तरीके का आपको स्कॉलरशिप मिलता है। एक, आप जब MBBS in China के लिए जाएंगे फर्स्ट टाइम, आपके 10th 12th के परसेंटेज एंड नीट के स्कोर के हिसाब से एक स्कॉलरशिप आपको मिलेगा, जिसका जो अमाउंट है वो अप टू 5 लैक्स है। और हाँ, नेक्स्ट ईयर मतलब second year, third year, fourth year, fifth year तक का जो स्कॉलरशिप है वो परफॉर्मेंस ड्रिवन रहेगा। फॉर एन एग्जाम्पल, आपका परसेंटेज 95%, 98% है 10th and 12th में, और नीट में अगर आपका परसेंटेज 400-500 से ऊपर है तो आप ये मिनिमम उम्मीद करके चलिए कि 3 से 5 लाख तक का स्कॉलरशिप मिलेगा ही मिलेगा, जिसका वीडियो आप चैनल में देख लेंगे। और हाँ, अगर मान लीजिए आपका परसेंटेज कम है कि आपको 50,000 तक या 1 लाख तक स्कॉलरशिप मिला, तो दोस्तों आपके लिए ये भी अपॉर्चुनिटी है कि नेक्स्ट ईयर भी अगर आपने परफॉर्मेंस अच्छा किया, टॉप 5 स्टूडेंट में रहे, तो भी आपको सेकेंड ईयर से स्कॉलरशिप अप टू 5 लाख मिल सकता है। आज आपको मैं बताऊंगा कि क्या क्या टाइप का स्कॉलरशिप चाइना में मिलता है, बट उससे पहले छोटा सा बट बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा। दोस्तों, दो बातें हैं हमें ध्यान रखना पड़ेगा चाइना में MBBS करने के लिए। अगर आप एडमिशन के लिए इंटरेस्टेड हैं, अगर आप इंटेलिजेंट स्टूडेंट हैं कि मुझे तो अच्छे कॉलेज में जाना है, प्रैक्टिकल एक्सपोजर अच्छा चाहिए, इंडिया जैसे वेदर चाहिए और अच्छा स्कॉलरशिप भी उठाना है, तो दोस्तों China is the destination for you. But यहाँ पे एक चीज़ समझा दूँ, एक होता है मुझे चाइना में एडमिशन चाहिए और दूसरा होता है चाइना में एडमिशन भी चाहिए और स्कॉलरशिप भी चाहिए। अगर मैं आपको बताऊं टाइम नहीं है, स्कॉलरशिप के लिए डेट निकल जा रही है, आप जल्दी करिए, तो आपको लगेगा मैदुल सर बहुत हड़बड़ी कर रहे हैं, इनको तो एडमिशन चाहिए। तो दोस्तों अभी वीडियो को पॉज कीजिए और गूगल में टाइप कीजिए what is the last date of CSC scholarship 2022। इसको आप गूगल में टाइप कीजिए, आपको दिखेगा कि 31 of March 2022 last date था। इसको इन्होंने एक्सटेंड करके 30 ऑफ अप्रैल 2022 किया। इसका मतलब ये है दोस्तों कि आप अगर अच्छे स्टूडेंट हो, अगर आप चाहते हो कि मुझे एडमिशन भी चाहिए प्लस स्कॉलरशिप के लिए भी अप्लाई कर दूं ताकि मुझे स्कॉलरशिप चाहिए, तो भाई 30 अप्रैल से पहले पहले आपको अप्लाई करना है, तभी आप समझ लीजिए आपका एडमिशन के साथ साथ स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड करा सकते हैं। अदरवाइज एडमिशन तो मिल जाएगा बट स्कॉलरशिप का कोई गारंटी नहीं है। सो दोस्तों, there are 3 types of scholarship in China for MBBS. One, Chinese government scholarship, जिसको अदरवाइज बोलते हैं चाइनीज CSC scholarship, जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का अपना स्कॉलरशिप प्रोग्राम है। दूसरा चाइनीज यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप एंड तीसरा है प्राइवेट स्कॉलरशिप। तो आइए सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं चाइनीज CSC scholarship होता क्या है। इस स्कॉलरशिप में चाइना का टोटल 279 यूनिवर्सिटीज पार्टिसिपेट करता है। ये स्कॉलरशिप देता कौन है? This scholarship is being offered by Chinese Ministry of Education.
अब आप पूछेंगे what is the purpose of giving this scholarship? So the main motive of MBBS in China scholarship is to promote mutual understanding between Chinese universities and other countries, be it cultural exchange, knowledge exchange and most importantly promoting good quality education. ये CSC scholarship का भी दोस्तों चार पार्ट होता है, एक बायलैटरल प्रोग्राम, दूसरा चाइनीज यूनिवर्सिटी प्रोग्राम, तीसरा स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम एंड चौथा designated programme. Chinese university scholarship वो होता है जो हम लोग मेन देखते हैं, वो होता है जिसमें good and talented and highly educated students को ये चाइनीज यूनिवर्सिटीज ऑफर करते हैं। डेजिग्नेटेड स्कॉलरशिप क्या होता है दोस्तों? Designated scholarship is nothing but to help UNESCO sponsored talented students from developing countries. And last, student exchange program. This scholarship is being offered to the students who are coming from different countries to China for an exchange program up to the duration of 1 year. So these are the four major scholarships offered by Chinese universities under CSC scheme. इसका लास्ट डेट मैं फिर बता दूं, 30th of April 2022। अब इस स्कॉलरशिप में ऐसा नहीं है कि हम 30th अप्रैल को ही डालेंगे तो हमारा अप्लाई हो जाएगा। There are many formalities जो हमें करना पड़ता है उससे पहले, उस पॉइंट पे मैं आता हूं अभी समझाने के लिए, इसलिए मैं कहता हूं वीडियो को लास्ट तक देखिए। इसका जो बेसिक क्राइटेरिया है, वैसे तो इसका बहुत सारा क्राइटेरिया है, there are many criteria, but I am highlighting the major major points of applying into CSC Chinese scholarship. One, the applicant should not be a citizen of China. That means a student who is applying for this scholarship should be outside from China. This scholarship is being offered for the program other than in Chinese language. That means Chinese language छोड़ के कोई भी लैंग्वेज में आपको अगर पढ़ाई हो रहा है उसके लिए आपको स्कॉलरशिप मिलेगा। So it could be English taught program, it could be other languages जिसमें आपको पढ़ाया जाए, but majorly English taught program में आपको ये स्कॉलरशिप देते हैं। So there are certain age requirement to apply into this scholarship. For UG programs, the applicant's age should be less than 25. For master's program, the applicant's age should be 35, and for doctoral programs it should be under 40. अब बात करते हैं इस स्कॉलरशिप में अप्लाई करने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होगा। ऐसा नहीं है कि आपने हमें you just send me the 10th and 12th documents, Aadhaar card और passport copy and sir please apply for the scholarship. No dear, it is not that easy. To apply scholarship in MBBS in China under CSC scholarship program, there are certain documents are required. Number one, each and every document of yours should be notarized in Chinese or English.
Number 2, if you have a passport copy it is better, otherwise any identity proof is enough. Number 3, you should write a study plan. Number 4, a letter of recommendation. Number 5, pre admission letter. Yes दोस्तों, आप अगर चाइना का स्कॉलरशिप प्रोग्राम में अप्लाई करना चाहते हैं, वो भी अंडर CSC programme में, तो आपका कोई ना कोई यूनिवर्सिटी से एडमिशन लेटर आना चाहिए। और ये ध्यान रहे, जो यूनिवर्सिटी में हम अप्लाई कर रहे हैं वो CSC programme में एनरोल्ड होना चाहिए, वो 279 यूनिवर्सिटीज़ में लिस्टेड होना चाहिए। ये सारी बातें आपको बहुत सारे कंसल्टेंट या बहुत सारे एजेंट जो चाइना में अभी अभी एप्लीकेशन करना शुरू किया, एडमिशन कराना शुरू किया, या कभी चाइना गया नहीं तो नहीं पता चलेगा दोस्तों। It is a very crucial point जो एक एक बारीकी से हमें देखना पड़ता है, ध्यान रखना पड़ता है। Here EDURIZON का जो एक्सपर्टीज है उसका रोल आता है दोस्तों। चाइना में हम लोग बहुत दिन से एडमिशन करा रहे हैं, हम काफ़ी बार चाइना में गए भी हैं, हमारे बच्चों का हालात पूछे हैं। आप अगर कोई भी यूनिवर्सिटी का नाम ले लो, बी it Xi'an Jiaotong, आप खाली Xi'an Jiaotong space EDURIZON search कीजिए यूट्यूब में, या नानजिंग स्पेस EDURIZON search कीजिए, आपको सारा वीडियो आपको आ जाएगा दोस्तों। एंड यकीन मानिए एक एक वीडियो आप लोगों के लिए आई ओपनर है, चाहे वहाँ के स्टूडेंट का डेली लाइफ के बारे में हो, हॉस्टल के बारे में हो, फूड हैबिट्स के बारे में हो, चाहे वो वेजिटेरियन स्टूडेंट का रिव्यू हो, नॉन वेजिटेरियन स्टूडेंट्स का रिव्यू हो, लोकल मार्केट का रिव्यू हो, चाहे कैंपस का रिव्यू हो, हर एक तरीके का वीडियो और हर एक पेरेंट्स का और स्टूडेंट का रिव्यू आपके लिए डाला हुआ है, जरूर चेक करिए। You will definitely love to see that video. यहाँ पे खत्म नहीं होता दोस्तों, हमने डॉक्यूमेंट्स दे दिया, स्टडी प्लान दे दिया, letter of recommendation, admission letter भी आ गया। इसके बाद क्या करना है, then after comes applying into this scholarship program. उसके बाद then after we have to check whether you are qualifying the scholarship or not. So there are many paperworks, there are many time, there are lot many time which you need to invest into this so that we make sure that you get a good scholarship जो आप डिजर्व करते हो। इसीलिए बॉस टाइम चाहिए और आपको टाइम देना पड़ेगा। देखिए इस बार नीट भी टाइम पे हो रहा है, जुलाई 17 को डेट आ गया है and things are very much smoother, ना कि 2020-21 में जो हमने देखा है बहुत लेट चल रहा था। हमने लास्ट ईयर भी देखेंगे तो बहुत सारा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करने में डिले किए, क्योंकि हमारे लिए भी नीट अप्लाई करना ज़रूरी है। हाँ, यहाँ पे एक क्वेश्चन आएगा बिना नीट के कैसे हो जाएगा, तो मैं आपसे ये नहीं बोल रहा हूँ बिना नीट के अप्लाई कर दीजिए। स्कॉलरशिप अप्लाई करने के लिए नीट का स्कोर का ज़रूरत नहीं है, आपका खाली डॉक्यूमेंट्स चाहिए, आपको खाली रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, वो भी सिर्फ 10,000 देना है और आपको जो भी रिक्वायरमेंट है डॉक्यूमेंट्स का वो दीजिए, हम आपको हेल्प करेंगे वो डॉक्यूमेंट तैयार करने में। आपको अप्लाई करने के लिए बस 10,000 रुपये चाहिए, बाकी सारा का सारा काम मेजर जो फीस ट्रांसफर होता है वो सब आफ्टर नीट, जब आप देखोगे कि मेरा नीट क्वालिफाई हो चुका है दोस्तों। अब बात करते हैं Chinese university scholarship program, which is the number 2 scholarship program in scholarship in MBBS in China.
Chinese university scholarship में लगभग लगभग 150 यूनिवर्सिटीज पार्टिसिपेट करते हैं। Applying into Chinese university scholarship is pretty easier than CSC scholarship and the documents required are very less. And what all expenses are covered under this Chinese university scholarship program? The tuition fees and the accommodation fees are covered in Chinese university scholarship program. Under this private scholarship there are different categories of scholarship programs like MBA scholarship, City scholarship, CCN scholarship, BLCC scholarship, Chinese scholarship. These are few names under the private scholarship. But दोस्तों, जो मेजर स्कॉलरशिप हमें मिलता है वो दो स्कॉलरशिप स्कीम के अंदर आता है, एक CSC scholarship और एक चाइनीज यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप। फिर बोल रहा हूँ, do not delay applying into this scholarship because I want you to get benefit of your hard work. ये जो दिए हुए नंबर है इस पे आप कॉल कर लीजिए, यहाँ पे आपको पता चल जाएगा किस यूनिवर्सिटी में कितना फीस है और कितना अमाउंट तक आपको स्कॉलरशिप मिल सकता है। सारा चीज़ें आपको डिटेल में बता दिया जाएगा, डॉक्यूमेंटेशन में भी हेल्प किया जाएगा। अगर आपको इस वीडियो का जो कंटेंट है स्कॉलरशिप के लिए और देखना है कि कौन कौन सा यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप के अंदर आता है, इसका डिटेल जो लिटरेचर है मैंने अपने edurizon.in के जो वेबसाइट है उसके न्यूज़ एंड अपडेट्स में मैंने दे रखा है कंप्लीटली, उसमें आप जाइए। अगर आपको यूनिवर्सिटीज़ चाहिए कि आपके बजट में कौन कौन सा यूनिवर्सिटीज़ फिट होता है तो edurizon.in करके जो वेबसाइट है उसमें MBBS in China के पेज पे जाइए, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ दिया हुआ है बजट वाइज, उसको भी आप देख सकते हैं। अच्छा दोस्तों, शॉर्ट जो वीडियोस होता है स्कॉलरशिप के लिए जो 1 मिनट के अंदर है उसके लिए भी मैंने अलग चैनल बनाया है, इंस्टाग्राम भी बनाया हुआ है जिसमें डेली डेली हम आपको हर एक इंफॉर्मेशन देते रहते हैं, नोटिफिकेशन के बारे में देते रहते हैं। फेसबुक को भी आप फॉलो कर लीजिए ताकि आपको कोई भी तरीके से कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो। Thank you so much and take care.